हमारी दुनिया काफी जादा बढ़ी है और इसमें करोडो स्पेशीज के जीव रहते हैं कुछ बेहत साधरन तो कुछ काफी खतरनाक भी समुद्र की गहराई से लेके आसमान की उचाई तक आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे एनिमल्स की जो की हमारे दुनिया के लगते ही नहीं है मानो जैसे की कोई दूसरे प्लैनेट से आये हुए एलियन्स है नमबर वन मेंटे श्रिम्प दुनिया के सबसे चोटे और सबसे जादा अजीब दिखने वाले एनिमल्स जिसकी आखे और मूँ बेंटेन के मीनी क्रियेचर एलियन ग्रे मैटर जैसे दिखती है इसकी आखों की मूवमेंट भी देख लो किसी एलियन से कम नहीं है बट गाइस यह काफे ज्यादा खतरनाग भी है यह आपकी आइब लिंक करने जितने टाइम में 50,000 बार अटेक कर सकता है और आपको हाम पहुचा सकता है और इसको फिश पॉट में तो रखा जाई नहीं सकता है क्योंकि यह उसके भी ग्लास ब्रेकडाउन कर देता है इसमें हुमन से फोर टाइम ज़्यादा कलर सेपरेशन सेंस दिये रहते है नमबर टू स्टिंग रे जिसके फिंस बर्ड के फैदर समान दिखते है और ये स्विम भी कुछ उसी तरीके से करती है इसलिए फिश होने की वज़े से ये अपने आप में ही यूनिक है नमबर ट्री ओसम एल्बिनो एक्जेलोट हम चलते फिर से बेंटेन के एक और एलियन के तरब और हम पहुच चुके बेंटेन की स्टिंक फ्लाय तक अब इस एलियन और इस एनिमल को कंपेर करके देखो इन दोनों के सर पर ही और वो कान जैसी चीज आपको दोनों के सर पर दिखेंगी मानो कि जैसे इसी एनिमल से इंस्पार्ड हो की एलियन बनाया गया हो ये एक एमफिबियन है और ये इंडेंजर स्पीशीज में आता है नमबर फॉर किल बिल्ड टुकेन South Africa में पाई जाने वाली ये बर्ड स्पीशीज काफी जाधा सुनदर दिखती है इसकी कोच इसके बॉडी रिशो के इसाफ में काफी जाधा बड़ी है South Africa में पाई जाने वाला ये बर्ड भी काफी जादा रएर है इसे देखकर ऐसा लगता है कि ये magical world से आया है नमबर फिफ हमारे देश में महच 15 से 20 सेंटीमीटर जितने बड़े केकड़े पाये जाते है लेकिन जापान में जापानी स्पाइडर केकड़ा पाये जाते है जिसके पैर ही 18 फिट लंबे होते है ये भी किसी मॉंस्टर से कम नहीं दिखता शैतानी मकडी स्पाइडर में भी इसके आगे फीका पड़ जाएगा नमबर 6 किसी भद्दे जैसे मॉंस्टर दिखने वाली ये फिश का नाम ब्लॉक फिश है दुनिया के सबसे बचसूरत एनिमल में से एक जिसकी बॉड़ी डीके हुए किसी एनिमल जैसी दिखती है नमबर 7 डार्विन स्टिक बग जिसे वाकिंग स्टिक भी काया जाता है ये स्पीशीस कुछ थिन स्टिक जैसी दिखती है और इसकी कुछ species तो leaf जैसी भी दिखती है इसे देखके ऐसा बिलकुल भी ने लगेंगा कि ये एक insect है और इसकी लगबग 3000 different species exist करती है अट्लांटिका में पाई जाने वाली ये fish का head transparent रहता है जिससे हम इसके अंदर के part बिलकुल आसानी से देख सकते हैं वाकई ये काफी ज़्यादा अजीब दिखती है और alien भी नमबर 9 वाइपर फिश इसके दाथ इतने ज़्यादा बड़े रहते कि ये ढंक से अपना मूवी बंद नहीं कर पाती है ये fish भी पिराना जैसी कातिल खतरनाक है और किसी monster से कम नहीं दिखती नमबर 10 और जो मैं अब आपको last वाला animal बताने वाला हूँ वो आपने देखा ही है जिससे alien की photo derive की गई है और वो खुद जी हाँ वो owl ही है आपने अब तक जितने भी aliens की photo देखिए वो owl से ही derive की गई है वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे unique content आपको मिलते रहें तब तक के लिए बाई बाई इसे पांधा चका लाई पेगा सब हो गया यह आम बच्चा देखो कितना कास हो गया इस पैंसे